नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बिहार की राजनीति में बड़े खेल की आहट पहले से सुनाई दे रही थी, लेकिन बिहार की सियासत से जुड़ा हुआ जो सबसे बड़ा खेल हुआ वो लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर खाने हुआ। और स्थिति यह है कि चाचा भतीजे के बीच जंग चल रही है और इसको लेकर बीजेपी के अंदर चुप्पी है, आरजेडी के अंदर चुप्पी है। कांग्रेस यदा कदा ऑफर देती है chirag paswan को, तो कांग्रेस की तरफ से बयान आया है, लेकिन बिहार की तरफ से जो सबसे बड़ा बयान आया और बिहार में अगर बिहार से अगर कोई chirag paswan के साथ खड़ा रहा तो वो राजनीतिक शख्सियत थे अरुण कुमार, जहानाबाद के पूर्व सांसद, कभी सीएम नीतीश कुमार के भी करीबी रहे हैं, और उन्होंने कहा कि chirag paswan की राजनीतिक हत्या की साजिश रची है नीतीश कुमार ने अपने प्रिय पहलवान ललन सिंह के जरिए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इसे रोकना चाहिए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बाकायदा एक पत्र लिखकर उनको ये बताया कि कैसे chirag paswan उनके प्रधानमंत्री बनाने के अभियान में शामिल रहे हैं। तो इस पूरे मसले पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ खुद जहानाबाद के पूर्व सांसद अरुण कुमार मौजूद हैं। बिहार की जो राजनीतिक स्थिति है तो जाहिर है कई दूसरे सब राजनीतिक सवाल भी हैं जिन पर भी बात होगी, लेकिन इंटरव्यू की शुरुआत उसी सवाल से। सर, सबसे पहले तो वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने एक पत्र लिखा, लंबा चौड़ा पत्र था, हमने वो पढ़ा, और क्यों आपको लगता है कि राजनीतिक हत्या की साजिश रची है नीतीश कुमार ने chirag paswan की?
देखिए, बिहार में जो फर्स्ट टर्म नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री थे, जिस जेडीयू के फॉर्मेशन में जॉर्ज फर्नांडिस का पैट्रियार्क के रूप में भूमिका थी और जिन उद्देश्यों से हम लोगों ने लालू यादव के खिलाफ मोर्चाबंदी किया और कोई खेत की लड़ाई नहीं थी हमारी, वहाँ चारा घोटाला था तो यहाँ सृजन घोटाला हो गया। वहाँ जिन चीज़ों के खिलाफ हम सवाल खड़ा कर रहे थे उससे कई गुना जाके समस्या घनीभूत हो गया। फिर भी हम जेडीयू से अलग हो गए। हम प्रयास करते रहे विकल्प का कि निश्चित तौर से जो पाप हमने किया है नीतीश कुमार को सत्ता में लाने में, उससे हम निजात पाएं, उस पाप से छुटकारा मिले। जब तक परिवर्तन नहीं होगा बिहार की आवाम हमको भी इसके लिए दोषी मानेगी। तो इसी क्रम में एक घटना हुआ लोजपा के अंदर। लोजपा के विधायक को तोड़ा गया। जब कोरोना से बिहार तबाही झेल रहा था तो ये विधायक तोड़ने में लगे हुए थे। ये बीजेपी से अपना आ,
संख्या बोला स्कोर
स्कोर कर रहे थे, स्कोर सेटल कर रहे थे, ये कहिए।
जी। जी।
तो इस तरह के वातावरण में हमने कोई ये नहीं, दिलचस्पी नहीं दिखाई।
लेकिन जब chirag paswan के पूरे संसदीय दल को इन लोगों ने सत्ता के प्रभाव से, धन के प्रभाव से या फिर पद के प्रलोभन से तोड़ने का काम किया, तो मेरे मन में बड़ा गुस्सा हुआ कि भाई <clears throat> ये तो राम के हनुमान थे chirag paswan, मैं तो पहले अलग हो गया, मैं नहीं माना, वो ठीक है, लेकिन ये राम के हनुमान का जो अनैतिक तरीके से बद्ध हो रहा है, राजनीतिक बद्ध हो रहा है, इसमें मूक दर्शक प्रधानमंत्री जी क्यों हैं? इनको नहीं रहना चाहिए। कम से कम जो बुरे दिन में साथ दिया है, जब अनटचेबल थे उस समय लड़ाई लड़ी, रामविलास पासवान जी आज नहीं हैं तो निश्चित तौर से यह धर्म बनता है। जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब मुख्यमंत्री थे और इनका सामने से थाली छीन लिए थे, तो हमने जाके कहा था वहाँ इनसे मिल करके कि नीतीश कुमार ने बिहारीपन और बिहार की परंपरा के साथ बड़ा खिलवाड़ किया है। हम मुख्यमंत्री से मुलाकात, मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जी से, और आ, आपको इतना अपमानित किया है, ये हमारी परंपरा में नहीं है, हम इससे लड़ेंगे।
प्रधानमंत्री से मुलाकात हुई थी आपकी, मुख्यमंत्री से, नरेंद्र मोदी से, गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री से।
लड़े, उनका सहयोग भी रहा और एक विकल्प देने की बात भी हम लोगों ने बनाई, लेकिन फिर नीतीश कुमार से मिल गए तो हम अलग हो गए। आज जो स्थिति बनी है, chirag paswan ने तो साथ दिया, तो जहां राम के हनुमान का वध हो रहा है और वह भी एक दलित नौजवान उभरता हुआ जो कल की कल के बिहार का भविष्य है, तो इस राजनीतिक बद्ध में मूक दर्शक आपको नहीं रहना चाहिए। ये हमने
आपको लगता है कि अगर बीजेपी मूकदर्शक बनी रहती है तो यूपी में विधानसभा के चुनाव होने हैं। जितनी मेरी समझ है, जितना मेरा अनुभव है, हमने ये देखा है कि यूपी के विधानसभा चुनाव में भी रामविलास पासवान की अहम भूमिका रही है। उसका नुकसान बीजेपी को हो सकता है अगर मूकदर्शक की भूमिका में वाकई रहती है, जैसा कि आप कह रहे हैं, आने वाले कोई उपचुनाव होते हैं, बिहार में चुनाव होते हैं, उसमें नुकसान हो सकता है बीजेपी को।
मैं छोटे मोटे नुकसान और नफ़े की राजनीति की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मैं कर रहा हूँ कि यदि ये स्थिति रही तो हनुमान की एक नई रामायण लिखी जाएगी।
तो हनुमान की एक नई रामायण लिखी जाएगी। सर, आप न सिर्फ पूर्व सांसद हैं, राजनीति में आपका लंबा अनुभव है और जो स्थितियां परिस्थितियां LJP के अंदर है, ऐसे कई उदाहरण हैं जब राजनीतिक दलों में ये स्थितियां आई हैं, दो गुट बने हैं। हमारे सामने जो मुझे याद है शरद गुट और नीतीश गुट एक उदाहरण है और वो मामला भी चुनाव आयोग में गया था। तो राजनीति में आपका लंबा अनुभव है, क्या देख पा रहे हैं चुनाव आयोग से जो फैसला आना है, जाहिर तौर पर चुनाव आयोग से ही आना है, लेकिन पलड़ा किसका भारी है? राष्ट्रीय कार्यकारिणी में chirag paswan को बहुमत प्राप्त है, ऐसा उनका दावा है, तो क्या होता हुआ देख रहे हैं इस पूरे खेल में, फिलहाल कौन भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है?
अब अंदाज की कोई बात नहीं है, कोई संभावना की बात नहीं है। अब तो नेशनल एग्जीक्यूटिव की बैठक chirag paswan के नेतृत्व में हुआ, जो 2024 तक जिस कार्यकारिणी ने उनको सर्वसम्मत से चुना था राष्ट्रीय अध्यक्ष, उस कार्यकारिणी की बैठक दिल्ली में हुई।
जी।
मैं पार्टी का, लोजपा का सदस्य नहीं हूँ, लेकिन मैंने बाहर से जो देखा उसमें दो तिहाई से अधिक कार्यकारिणी के सदस्य ने पुनः चुन दिया, समर्थन दे दिया। चुनना क्या, चुनने के लिए तो वो वैधानिक है, चौबीस तक वो हैं। तो बीच में जो शक्ति प्रदर्शन की भी बात हुई तो इनको तो नए लोगों ने चुन दिया, उसी में प्रस्तावक, उसी में समर्थक, उसी में उपाध्यक्ष, उसी में क्या क्या नए, तो नौ और नब्बे का कितना का अंतर है। इसलिए बिल्कुल चुनाव आयोग आंख बंद करके थोड़े काम करेगा। चुनाव आयोग तो कानून के तहत ही काम करेगा और कानून chirag paswan के पक्ष में है, जनता भी chirag paswan के पक्ष में है। पाँच जुलाई से उनका कार्यक्रम है, यदि सब कुछ सामान्य रहा तो देखेंगे जनता किसके साथ।
एक सवाल यह भी है सर कि जिस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम हुआ है, आपसे मेरी हमारी पहली पहली बार एक बार और बातचीत हुई है इससे पहले जब एक राजनीतिक मोर्चे का गठन किया आपने, रामजतन सिन्हा सर ने और सब लोगों ने, और जाहिर तौर पर जब कोरोना की दूसरी लहर आई तो उसको लेकर जो आप लोगों की सक्रियता थी कम हुई। आप अगर ये कह रहे हैं कि chirag paswan को लेकर बीजेपी मुखदर्शक बनी हुई है, क्या ऑफर करेंगे अरुण कुमार जी, आप ऑफर करेंगे कि chirag paswan को उस मोर्चे का हिस्सा होना चाहिए, उस मोर्चे में साथ आना चाहिए, और आते हैं तो फिर उस मोर्चे का भी फायदा होगा?
देखिए, मैं वो मोर्चा रामजतन सिन्हा के जो नेतृत्व में है वह उसका पूरा समर्थन chirag paswan को प्राप्त है।
जी। जी।
और जो कोर्स क्या होगा यह तो तय करेगा समय, लेकिन अरुण कुमार इंडिविजुअल से भी बिल्कुल chirag paswan के साथ खड़े हैं और वह मोर्चा भी खड़ा है रामजतन सिन्हा के नेतृत्व में।
जी। जी। तो chirag paswan को क्या ये सलाह होगी, उनको आना चाहिए?
लेकिन लेकिन इस मोर्चे की ही बात मैं नहीं कर रहा हूँ।
जी
सभी जाति में, सभी धर्म में, यहाँ की सभी राजनीतिक पार्टियों में जो अकुलाहट है उसकी नज़र Chirag की ओर जाएगी और जा रही है, तो एक बड़ा विकल्प कल का तैयार होने वाला है।
जी। तो Chirag, एक आखिरी सवाल है सर हमारा। सवाल यह है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज दिल्ली जा रहे हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल में केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार की सुगबुगाहट तेज है और pashupati kumar paras भी ये दावा, ये उम्मीद जता चुके हैं कि हम मंत्री बनेंगे। तो सवाल नीतीश कुमार पर ही रखते हैं। नीतीश कुमार अनुपातिक और आंशिक भागीदारी को लेकर बहुत नाराज़ हुए थे, इस बार मान जाएंगे। और क्या देख रहे हैं बिहार की राजनीति में? अक्सर ये कयास लगते हैं कि दोनों दलों के बीच की दोस्ती दरक रही है, सरकार ज़्यादा दिन तो नहीं चलेगी, ये रिश्ता ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगा। बिहार की राजनीति में क्या होता हुआ देख रहे हैं?
देखिए, नीतीश कुमार के बारे में आप राय हमसे मांग रहे हैं। हम चौदह साल रहे हैं, उनकी उनको चौदह मिनट पहले डिसीजन के चौदह मिनट पहले भी समझना मुश्किल है। मेरा अपना अनुमान है। इस कला के मर्मज्ञ हैं, तभी आसमान में रहते हुए सत्ता का खेल खेलते रहते हैं और बाई प्रॉक्सी बिहार के मुख्यमंत्री बने हुए। चौदह मिनट पहले भी नहीं, चौदह साल हम रहे हैं। अभी बात कुछ होगी और डिसीजन उनके मन में कुछ चलता रहेगा। इसको आंकना, भांपना, किसी के बॉडी लैंग्वेज से, फेस इंडेक्स से लोग एसेस करता है, लेकिन वो सारे साइंस फेल हैं उनको समझने में।
तो नीतीश कुमार को समझना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। हमने कहा था आखिरी सवाल है सर, लेकिन चूंकि आपने ये बड़ी बात कह दी कि नीतीश कुमार को समझना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, तो एक सवाल और पनपता है। लगातार जो खबरें आ रही हैं, जो संकेत मिल रहे हैं, आरसीपी सिंह का कद जेडीयू में छोटा होगा, उपेंद्र कुशवाहा जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए जा सकते हैं, ये तमाम खबरें हैं। लगता है कि नीतीश कुमार पूरी तरह से लवकुश समीकरण को साधना चाहते हैं, उपेंद्र कुशवाहा का कद वाकई जेडीयू में बड़ा होने जा रहा है।
मेरी शुभकामना है उनका कद लंबा हो जाए तो उनको लेकर के भी कभी विकल्प की बात मैंने सोची थी, असफल रहा, मैं उस पर कोई चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन मेरी शुभकामना है इनका कद उनसे ज़्यादा बड़ा हो जाए।
चलिए, अरुण कुमार जी थे, जहानाबाद के पूर्व सांसद हैं, बिहार की जानी मानी राजनीतिक हस्ती हैं और अंदाज और तेवर से आप समझ गए होंगे, सवालों के जवाब इसी अंदाज और मिजाज के साथ देते हैं। कई राजनीतिक सवाल थे और सबसे बड़ा जो सवाल था, जिस तरह से इन्होंने पत्र लिखा प्रधानमंत्री को Chirag paswan को लेकर, उस सवाल पर आज बातचीत हुई। बाकी बिहार के जो दूसरे राजनीतिक सवाल थे उस पर बातचीत हुई। तो इस इंटरव्यू में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।